Hello friends, welcome back to my channel garden work. तो आज जिस टॉपिक पे वीडियो है, आपको तो थोड़ा बहुत पता चल ही गया होगा कि ये संतरा है और इस संतरे के जो फल है उसी से जो हमें शीट मिलते हैं उन्हीं से हमें जो है एक नया पौधा तैयार करना है। आज इसी टॉपिक पे वीडियो है, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर अच्छे लगे तो लाइक कीजिएगा और बहुत ज़्यादा अच्छे लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। बस इतनी सी रिक्वेस्ट थी। वो हो उम्मीद है कि आप इस रिक्वेस्ट को आप मानेंगे और फॉलो करेंगे। तो इस संतरे के छिलके, इससे अंदर जो है जो शीड है वो हम कैसे निकालेंगे, इस संतरे को ही जो है हाफ हाफ कट कर लेंगे और उसके बाद फिर हाफ कट करने के बाद ये देखिए, ये पहले से मैंने निकाल के रखा था क्योंकि आपको पता है कि बहुत ज़्यादा फिर वीडियो लंबा हो जाता है और लोग स्किप करके भागने लगते हैं, तो इसलिए मैंने पहले से निकाल के रखा है। ये देखिए, संतरे के छिलकों को आप कहाँ फेंकेंगे, डस्टबिन फेंकेंगे, इसको नहीं grow करेंगे। <laughs> ये मैं मजाक कर रही थी। और संतरे के ये जो ये ये जो शीड अंदर इसमें है, इन्हीं को हमें लेना है, निकालना है। ये देखिए ऐसे निकल आएंगे संतरे के शीड। इसको आप चाहे ऐसे ही खा लीजिए, इसका जूस निकाल लीजिए आप, आपकी इच्छा जो मन करे। तो इन संतरों के शीड से हम कैसे एक नया पौधा तैयार करेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, बिना कहीं नर्सरी में गए, कैसे हम अपने नन्हे नन्हे छोटे छोटे सैपलिंग्स खुद तैयार करेंगे, आज हम इस वीडियो में यही जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इन वीडियो को grow करने के लिए हम ग्राउंड में जाएंगे या छोटे से गमले में इसको डालेंगे और वेट करेंगे पंद्रह से बीस दिन का, जब ये हमें छोटे छोटे इसमें जो है कल्ले निकलना शुरू होंगे। और हाँ, अगर आपके पास यूज़ एंड थ्रो वाला बॉक्स है, स्वैगी है उसका, तो उसमें भी डाल के आप grow करके देख सकते हैं। अगर वो थोड़ा सा जब बड़े हो जाएंगे, दो तीन पत्तियाँ निकले, तो आप उसको ग्राउंड में लगा सकते हैं। लेकिन मैं तो इसको ग्राउंड में डायरेक्ट लगाने जा रही हूँ क्योंकि बार बार शिफ्टिंग मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है, तो मैं इसको डायरेक्ट लगा के आपको दिखाती हूँ, ठीक है। अब इसके ऊपर से हमें मिट्टी डाल देनी है। ऐसी मिट्टी लेके डाल देनी है, थोड़ा सा गड्ढा करके, बहुत ज़्यादा गड्ढा नहीं करना, थोड़ा सा गड्ढा करके डालना है और मिट्टी डाल देनी है इसके ऊपर। ये देखिए मैंने एक पहले से लगाया था और ये देखिए पौधा तैयार।
तो आपने देखा कि हमने शीट से ही कैसे पौधा एक तैयार किया था, मैंने आपको दिखाया शीट grow होने के बाद। और अगर आपको और वीडियो चाहिए, इसकी अपडेट चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़। फिर मिलते हैं इसके अपडेट के साथ। अभी मैंने शीट को डालने के बाद पौधा आप पौधा आपको दिखाई दिया कि कैसा है। फिर मैं एक बार आपको दिखाती हूँ, चलिए एक बार और दिखा देती हूँ कि जो शीट से पौधा grow हुआ है वो कैसा है। जैसा नींबू का होता है ना वैसा ही होता है इसका भी पौधा। मैं आपको एक बार फिर से दिखा देती हूँ। ये देखिए, तो आपने देखा कि कैसे जो है हमने जो घर में हम लोग संतरा खाते हैं उसी को उसी के जो है शीट को कलेक्ट करके और ग्राउंड में लगा के हम अपने ही घर में खुद का ही अपना एक नया पौधा तैयार कर सकते हैं। और पौधा, इसका पौधा अगर आपके पास नहीं है और नर्सरी में लेने जाए तो कुछ नींबू की तरह ही होता है, मैंने आपको दिखाया था ना, नींबू के जैसे ही इसका भी पौधा होता है। तो होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पूरी वीडियो देखने की कोशिश किया करिए बिना स्किप किए हुए। ठीक है, फिर मिलते हैं किसी नए ब्लॉग, नए शॉर्ट्स एंड नए छोटी सी प्यारी सी वीडियो के साथ। बाय।